Hi guys, कैसे आप लोग? तो आप में से कुछ लोगों ने नया iPhone परचेज किया है और कुछ लोगों के मुझे कमेंट्स आ रही है कि भाई हम लोग जो है अपना iPhone के Photos एंड Videos जो है अपने computer के अंदर किस तरह माइग्रेट करें, Windows बेस्ड computer के अंदर किस तरह माइग्रेट करें एंड हमारे जो Windows के computer के जो Photos एंड Videos है हम लोग जो है अपने iPhone के ऊपर किस तरह माइग्रेट करें। तो प्रोसेस बहुत ज़्यादा सिंपल है, लेकिन कुछ जो नए यूज़र्स होते हैं उनको आइडिया नहीं होता किस तरह ये चीज़ें करनी है। तो आपको पूरा प्रोसेस समझाने वाला हूँ। Photos एंड Videos जो है आपको अपना iPhone से computer के अंदर माइग्रेट करने के लिए आपको iTunes की रिक्वायरमेंट नहीं है, आपको कोई भी टाइप के सॉफ्टवेयर की यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है। बस आपको अपना computer चाहिए Windows बेस्ड एंड आपको जो चाहिए अपना iPhone. अगर आपके पास मैक हो तो ये प्रोसेस बहुत ज़्यादा सिंपल है, लेकिन सीधी बात है ये जो इंस्ट्रक्शंस, ये जो ट्यूटोरियल मैं बना रहा हूँ Windows PC के ऊपर बना रहा हूँ। तो यहाँ पे जो है हमारे पास एक iPhone है जिसको हम लोग जो है वो लाइटनिंग पोर्ट से कनेक्ट कर लेंगे एंड मेरे computer की स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू है। तो यहाँ पे हम लोग को एक पॉपअप देखने मिल जाएगा ऑटोमेटिकली जैसे ही हमारा जो iPhone है वो कनेक्ट होगा। तो आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, पॉपअप हम लोग को देखने मिल गया। अभी अगर आप लोगों ने अपना iPhone फर्स्ट टाइम कनेक्ट किया है तो यहाँ पे आपको एक पॉपअप देखने मिलेगा, ट्रस्ट दिस computer और नॉट. तो आपको यहाँ पे आपके जो computer है उसको ट्रस्ट करना है। अगर आप लोग जो है वो ट्रस्ट नहीं करोगे तो आपका जो iPhone है आपके computer के साथ अटैच नहीं होगा। तो यहाँ पे आपको जो है वो ट्रस्ट को क्लिक करना है अगर फर्स्ट टाइम आप लोग जो है ये चीज़ कर रहे हो। एक बार आपने ट्रस्ट कर दिया, नेक्स्ट टाइम जो है ये ट्रस्ट का आपको ऑप्शन यहाँ पे देखने नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो computer के स्क्रीन के ऊपर आपको यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने मिलेगा। हम लोग को इंटरनल स्टोरेज के अंदर जाना है, DCM के अंदर जाना है और यहाँ पे आपको मल्टीपल फोल्डर्स देखने मिल जाएंगे जितने आपके Photos एंड Videos होंगे। तो यहाँ पे मेरे पास limited photos and limited videos है। तो हम लोग जो है एक वीडियो है, लेट्स से ये साढ़े तीन जी बी का वीडियो है, इसको हम लोग माइग्रेट करेंगे अपने computer के अंदर। तो जैसे ही मैं यहाँ से इस तरह डेस्कटॉप पे मूव करूँगा तो यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो माइग्रेशन स्टार्ट हो चुका है। लेकिन यहाँ पे ये माइग्रेशन एक्चुअल में कर नहीं रहा, इसका एक रीज़न है। यहाँ पे आपको एक एरर शो हो रहा है, a device attach to the system is not functioning. अभी ये एरर आपको देखने मिलती होगी आपके computer के ऊपर। तो आप लोग सोच रहे होंगे किस तरह भाई ये माइग्रेट होगा। तो ये एरर बेसिकली कुछ नहीं है, आपको क्या करना है, फ़ोन को फिर से आपको डिटैच कर देना है एंड आपके सेटिंग्स के अंदर चले जाना है एंड आपको सेटिंग्स के अंदर Photos के सेटिंग के अंदर जाना है अगर इस तरह की आपको एरर आ रही है तो। एंड आपको स्क्रॉल डाउन करना है एंड आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक का ऑप्शन ये सिलेक्टेड होगा बाय डिफॉल्ट। तो आपको यहाँ पे कीप ओरिजिनल्स पे सिलेक्ट करना है। सेटिंग्स के अंदर, Photos के अंदर यहाँ पे आपको कीप ओरिजिनल्स पे सिलेक्ट करना है। अगर आप ये जो है कीप ओरिजिनल्स को सिलेक्ट करोगे फिर जो है आप लोग फिर से इसको अटैच करना अपना अपने computer के साथ, हमको फिर से पॉपअप देखने मिलेगा और हम लोग जो है माई पीसी के अंदर चले जाते हैं क्योंकि पॉपअप जो है थोड़ा लेट आया। ओके, पॉपअप आ चुका है।
लेकिन एनीवेज हम लोग जो है एप्पल iPhone के अंदर चले जाते हैं, इंटरनल स्टोरेज के अंदर चले जाते हैं, डी सी एम के अंदर हम लोग चले जाते हैं। एंड यहाँ पे ये जो वीडियो था हम लोग पहले जो माइग्रेट करने का ट्राई कर रहे थे, आप लोग चेकआउट कर सकते हो, इसका साइज़ भी कम हो गया। क्यों? क्योंकि ये ऑटोमेटिक पे जो है वो फाइल साइज चेंज कर देता है और ऑटोमेटिक पे जो है वीडियो को अलग फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देता है आपके computer के अंदर माइग्रेट करने के लिए। अगर आप कीप ओरिजिनल रखोगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। हमेशा आपके iPhone के अंदर जो है वो डिपार्टमेंट के अंदर, Photos के डिपार्टमेंट के अंदर कीप ओरिजिनल सिलेक्टेड रखना। अभी यहाँ से जो है मैं इसको मूव करूँगा तो आप लोग चेकआउट कर पाओगे कि ये जो है ईजीली अब ये मूव हो रहा है। देखो यहाँ पे मुझे जो है वो कोई भी एरर शो नहीं कर रहा। तो इतना सिंपल है आपके iPhone से Photos या Videos अपने computer के अंदर माइग्रेट करना। एक सिंपल सा ऑप्शन है जो लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफें देता है, वो सिंपल सा ऑप्शन जो है मैंने आप लोगों को बता दिया। अभी ये मेरा वीडियो जो है वो दो जी बी का है, इसलिए ये टाइम ले रहा है, लेकिन आप लोग चेकआउट कर सकते हो ये एट द एंड माइग्रेट तो कर रहा है। तो यहाँ पे इस प्रोसेस को मैं कंटिन्यू रखता हूँ ताकि आपको पता चले कि नहीं भाई ये एक्चुअल में ये मेरे सिस्टम के अंदर आ रहा है। आप लोग चाहो तो वीडियो को स्किप कर सकते हो दस सेकंड, पंद्रह सेकंड, दस पंद्रह सेकंड आगे, क्योंकि बस ये कंप्लीट होने वाला है। तो थोड़ा टाइम जो है आप लोग पेशेंस रखना, क्योंकि या तो वीडियो के टाइम पे मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड करूँगा, कुछ ना कुछ हम लोग कर लेंगे, लेकिन बस ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाए ताकि आपको एक सेटिस्फैक्शन हो जाए कि नहीं अब ये ट्रांसफ़र जो है वो हो रहा है। तो आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, ट्रांसफ़र ऑलमोस्ट कंप्लीटेड। तो यहाँ पे बस ड्रैग एंड ड्रॉप करने से हमारा काम हो गया। अभी एक फ़ोटो है मेरे पास बीस एम बी का, इसको भी हम लोग मूव करके देख सकते हैं। तो आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो फोटो कितना फटाफट मूव हो गया। तो इतना सिंपल है गाइस आपके iPhone से Windows Based PC के अंदर Photos या Videos माइग्रेट करना। अब आपको नेक्स्ट प्रोसेस बताता हूँ किस तरह अपने computer से आप लोग जो है iPhone के ऊपर Photos या Videos माइग्रेट कर सकते हो। ये प्रोसेस कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं कह सकते, लेकिन इसके लिए आपको iTunes की रिक्वायरमेंट है। तो हम लोग क्या करेंगे, iTunes का जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेंगे। अगर आपके पास iTunes नहीं है तो लेटेस्ट iTunes जो है आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में जाके आप लेटेस्ट iTunes को डाउनलोड कर सकते हो। हम लोग iTunes ओपन कर लेंगे एंड iTunes ओपन करोगे, फर्स्ट टाइम आपका iPhone कनेक्ट करोगे तो फिर भी आपको ट्रस्ट का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको अलाउ कर देना है, कोई इशू नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, iTunes ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे छोटा सा iPhone का एक आइकॉन देखने मिलेगा। इस आइकॉन पे आप लोग क्लिक करोगे आपको अपना iPhone की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखने मिलेगी। एंड यहाँ पे आपको चले जाना है Photos के डिपार्टमेंट के अंदर। एंड यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो सिंक Photos का ऑप्शन ऑफ है। तो अगर आपको अपने computer से iPhone के अंदर Photos डालने हो तो आपको बेसिकली फर्स्ट ऑफ ऑल ये सिंक फोटो को ऑन करना है। एंड यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन देखने मिलेगा कॉपी Photos फ्रॉम, तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है एंड चूज फोल्डर करना है। आपको यहाँ पे iTunes को इंस्ट्रक्शन देना है कि कौन से फोल्डर में से तू फोटो या वीडियो iPhone के अंदर माइग्रेट कर। तो यहाँ पे आप लोग कोई भी फोल्डर सिलेक्ट कर सकते हो जहाँ पे आपके Photos या Videos पड़े हो, या तो आप एक नया फोल्डर कहीं पे भी कोई भी अपने computer के लोकेशन के ऊपर क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पे जो है मैं डेस्कटॉप के ऊपर जाके एक नया फोल्डर बना लेता हूँ just for the sake of testing. तो यहाँ पे डेस्कटॉप के ऊपर मैं एक नया फोल्डर बना लूँगा iPhone 12 करके, ठीक है। और यहाँ पे मैं सिलेक्ट फोल्डर पे क्लिक कर लूँगा तो मैंने क्या किया यहाँ पे, मैंने iTunes को इंस्ट्रक्शन दिया कि मेरे जो फोटो है तुझे ये iPhone 12 करके जो फोल्डर है वहाँ से सिंक करके iPhone के ऊपर माइग्रेट करने हैं। अभी उम्मीद करता हूँ मैं क्लियरली एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ। और यहाँ पे जो है मैं इंक्लूड Videos का भी चेकबॉक्स ऑन कर दूंगा। अगर आप इंक्लूड Videos का चेकबॉक्स ऑन नहीं करोगे तो अगर आपके iPhone 12 के फोल्डर में Videos होंगे तो वो माइग्रेट नहीं होंगे। और यहाँ पे जो है आप लोग ज़ीरो Photos यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है क्योंकि सीधी बात है फोल्डर नया बना हुआ है तो उसके अंदर कोई भी फोटो या वीडियो नहीं है, तो हम लोग को फोटो या वीडियो वो फोल्डर के अंदर डालने हैं। तो just for the sake of testing मैं एक वीडियो छोटा सा और एक फ़ोटो, ये दोनों को लेके मैं iPhone 12 के फोल्डर के अंदर डाल देता हूँ जो कि मैंने डेस्कटॉप पे बनाया है। तो आप लोग चेकआउट कर सकते हो। ये जो दो Photos है ये यहाँ पे आ चुके हैं। अब मैं iTunes के अंदर जाऊँगा एंड यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करूँगा। जैसे ही मैं अप्लाई पे क्लिक करूँगा तो आप लोग चेकआउट कर सकते हो सिंक का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। एंड अब हम लोग जो है वो Photos के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखने नहीं मिल रहा है कि वो दो, वो जो वीडियो और फोटो मैंने यहाँ पे डाला वो यहाँ पे हम लोग को देखने नहीं मिलेगा। वो आपको कहाँ देखने मिलेगा, आपको जाना है एल्बम्स के अंदर और नीचे जाओगे तो एक नया ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने मिलेगा फ्रॉम माई मैक। आप लोग चेकआउट कर सकते हो। तो ये जो एक वीडियो है और एक फ़ोटो है जो मैंने अपने computer से इसके अंदर जो है मैंने माइग्रेट किया, वो आपको यहाँ पे फ्रॉम माई मैक के फोल्डर के अंदर देखने मिलेगा। ये वाला वीडियो है देखो। एंड अगर हम लोग जो है ये फ़ोटो की बात करें तो इतना सिंपल है गाइस। अभी ये जो प्रोसेस है उससे आपके जो पुराने Photos एंड जो पुराने Videos है वो तो वैसे के वैसे ही रहेंगे जैसे है, लेकिन आपके iPhone के अंदर एक नया एल्बम क्रिएट हो जाएगा from my Mac. And future में आप जितने भी Photos एंड जितने भी Videos इस iPhone 12 के फोल्डर के अंदर आप लोग माइग्रेट करोगे वो ऑटोमेटिकली आपके iPhone के अंदर आ जाएंगे। जब कभी भी आप जो है अपना iPhone नेक्स्ट टाइम iTunes से कनेक्ट करोगे तो आपका जो सिंक है यहाँ पे ऑटोमेटिकली अनेबल्ड हो चुका है। आपको अब नेक्स्ट टाइम जितने Photos आप लोग डालोगे वो फोल्डर के अंदर iPhone कनेक्ट करोगे, आपके iPhone के अंदर वो photo and video easily migrate हो जाएंगे। तो इतना सिंपल है ये प्रोसेस। उम्मीद करता हूँ आप लोग जो है अ, समझ चुके होंगे किस तरह iPhone से Photos एंड Videos computer के अंदर माइग्रेट करने हैं एंड computer से Photos एंड Videos iPhone के अंदर माइग्रेट करने हैं। तो ये था गाइस आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया हो। पसंद है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और अगर चैनल पर नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करना, और जो बेल वाला आइकन है उसको प्रेस कर देना नोटिफिकेशन के लिए। Thank you.